जो भी बीजेपी के साथ दिल टूटना कि वो अन्याय किया है, सम्मान नहीं मिला है।
बीजेपी से दिल टूट गया अभी।
कोई भी व्यक्ति, कोई भी पार्टी, अगर आप सम्मान, स्वाभिमान और ये सब न्याय नहीं होगा, अगर ठेस पहुंचेगी तो सीधी सी बात है। यहाँ तो बाप बेटा से जब होता है तो बेटा भी अब आप सम्मान को लेकर के घर से बाहर निकल जाता है।
तो आप लोग क्या नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihar Updates में रंजीत कुमार। आज मेरे साथ Pashupati Paras गुट के प्रवक्ता चंदन कुमार मौजूद है। कल जिनके प्रति गुणगान करते नहीं थक रहे थे, आज उनके प्रति क्या इनके मन में भावना है? सर, कल जिनके प्रति आप गुणगान कर रहे थे, क्या भावना है आपके?
गुणगान किन बातों का कर रहे थे? गुणगान विकास के कार्यों का कर रहे थे। प्रधानमंत्री मोदी जी का जो विश्व में, देश में जो अर्थव्यवस्था फाइव ट्रिलियन की करने की बात थी, देश को विकसित ले जाने की बात थी, रोजगार के मुद्दे पर जो काम हो रहा था उस पर कर रहे थे। इसमें कहीं से कोई ये बात नहीं है। लेकिन जो चीज़ लोकसभा चुनाव के मद्देनज़र एक भी जो सीट नहीं दी गई, नाइंसाफ़ी हुई है, इस चीज़ को लेकर सम्मान जो नहीं मिला, अन्याय हुआ, इसलिए आज हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष Pashupati Paras जी ने इस्तीफा मंत्रिमंडल से दे दिया है।
मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया या पार्टी से अप, अपने आप को बैक कर लिए हैं, क्या आप आप लोग तक जानकारियां हैं?
जानकारियाँ ये हैं कि आज हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष Pashupati Paras जी पटना आ रहे हैं, चार बजे शाम तक वो आएंगे और ऑफिशियली जो अनाउंसमेंट, जो भी चीज़, जो विकल्प खुली हुई है, चुनाव तो लड़ना हाजीपुर से है ही।
क्या विकल्प खुली हुई है?
विकल्प जो भी खुली हुई है, अकेले लड़ेंगे, कैसे लड़ेंगे, साथ में लड़ेंगे, किन के साथ जाना है, क्या करना है, वो सारी बातें आ, कल आपको पारस जी बताएंगे।
गठबंधन को आपने तरह तरह के तंज कसे हैं, मगर इस समय आपको क्या लग रहा है, उसमें जाना आपके लिए ठीक होगा या नहीं? आप जा रहे हैं या नहीं?
देखिए, हम लोगों ने तंज जो चीज़ें पिछले दशक में जो गलतियां हुई थी, जो गलतियां हुई थी और जो चीज़ कोर्ट्स के माध्यम से जो बातें हैं, तो उस पर कहीं भी कोई भी रहेगा, चाहे हमारे यहाँ हो, किसी के यहाँ हो, हम लोग गलत को गलत कहते हैं और सही को सही कहते हैं। वो एक अलग चीज़ें हैं। आप इस बातों को इस ये नहीं कीजिए। लेकिन इधर के दिनों में सब कुछ, सब लोग डेवलपमेंट विकास के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन यह जो चीज़ें अभी हुई है, यह निहायत ही किसी भी आज तक तरह का जो साथ में बैठा करके अभी हम मंत्री हैं, पांच सांसद हैं, और इस तरह का सम्मान नहीं देना, ना इंसाफ़ी करना, न्याय नहीं करना, ये पूरी तरह अपमानजनक है।
सर, जो Pashupati Paras पहले चिराग के साथ खेल किए, क्या बीजेपी उनके द्वारा चिराग के साथ मिलकर करके Pashupati Paras के साथ खेल किया गया? सर,
कौन सा खेल किया गया?
सीट नहीं मिलना।
सीट नहीं मिलना किस बातों का? आप खेल की बात बता रहे हैं। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष, हमारी राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी अभी तक जिस घटक एनडीए के साथ में पूरी ईमानदारी, पूरी न्याय, पूरे निष्ठा, कर्मठता, विश्वास के साथ रहा है। यह बात गलत है कि खेल किया है। खेल अगर दूसरे मायनों में आप कहना चाहते हैं, घर के अंदर की बात की उत्तराधिकार की बात कहते हैं, तो हाजीपुर से हमारे संस्थापक रामविलास पासवान ने जी ने उनको वहाँ की सीटें दी थी। इस बात को भी याद रखिए, कोई खेला नहीं किया था। अगर खेला होने की बात आप कहते कुछ और भी मनसा आपकी बोलने की है, तो इस बात को समझिए, इस परिवार को छोड़कर जाने वालों में अपने कारणों से, अपने तौर तरीके, अपने व्यवहार जो उनका था, चिराग पासवान जी को खुद गए हैं। सारे सारे जो परिवार के सारे जितने भी जो सदस्य होते हैं, जो परिवार टोटल जो मामा फुफ्फा जितने भी सब चाचा, सब लोग एक साथ में, सिर्फ वो अलग हुए हैं, वह न्यूट्रल हो गए हैं, वह न्यूक्लियर हो गए हैं। इस बात को याद रखिए, कोई खेला उन्होंने नहीं किया है। आप जो इस तरीके की बात कर रहे हैं, जो भी बीजेपी के साथ दिल टूटना कि वो अन्याय किया है, सम्मान नहीं मिला है।
बीजेपी से दिल टूट गया अभी।
कोई भी व्यक्ति, कोई भी पार्टी, अगर आप सम्मान, स्वाभिमान और ये सब न्याय नहीं होगा, अगर ठेस पहुंचेगी तो सीधी सी बात है। यहाँ तो बाप बेटा से जब होता है तो बेटा भी आप सम्मान को लेकर के घर से बाहर निकल जाता है।
तो आप लोग क्या कीजिएगा, सम्मान तो नहीं मिला है, ठेस पहुँचा है या नहीं?
अरे चुनाव लड़ेंगे, हम एक राजनीतिक पार्टी हैं।
किस पार्टी से, किस गठबंधन से?
किस गढ़, हम खुद राष्ट्रीय जनता, राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी हैं और हमारा जो भी अभी आने के बाद, अभी तो हुआ ही, आज ही तो इस्तीफा उन्होंने दिया है।
तो ये कौन गठबंधन कौन होगा सर आपके साथ?
गठबंधन होगा, कल आपको सारी बातें हो जाएगी ना, कल बात होगी, कल पूरा प्योर एकदम ऑफिशियल अनाउंसमेंट होगा। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष Pashupati Paras जी आएंगे और सारी बातों को आपको खुल करके बताएंगे और कौन-कौन से सांसद कहाँ जहाँ से लड़ना है वहाँ से लड़ेंगे और खुद हाजीपुर से भी लड़ेंगे।
महागठबंधन में फिट बैठेंगे या नहीं? लास्ट क्वेश्चन, फिट बैठेंगे या नहीं?
महागठबंधन में फिट बैठेंगे।
आप लोग फिट अपने आप को महसूस कर पाएंगे?
देखिए, किसी भी पार्टी के साथ में जब लोग चुनाव लड़ते हैं, महागठबंधन हो, एनडीए हो, किसी भी के साथ भी जब ये होता है, एक मिनिमम कॉमन प्रोग्राम्स होता है। और वो मिनिमम कॉमन प्रोग्राम्स क्या होता है? डेवलपमेंट। वो जनता के प्रति रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो सारे प्रोग्राम्स, उसके साथ सहमति बनती है और बातें आगे बढ़ती है। बाकी हम कैसे बैठते हैं, कैसे खाते हैं, कैसे चलते हैं, वो सबका अपना अपना डिफरेंस आइडियोलॉजी होता है। लेकिन सारी चीज़ें जो है वो जनता के डेवलपमेंट के लिए, जनता के प्रति हम लोग रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उनके लिए का जनहित में काम,
केवल अपने सीट के लिए या फिर जनता के लिए?
पूरे बिहार की जनता के लिए।
अपने फायदा नहीं है।
क्या फ़ायदा अपना है? क्या अपने फ़ायदे की बात पूछ रहे हैं? इसमें क्या माने अपना फ़ायदा की इसमें क्या बात है?
आपके तो दो सांसद आपके साथ थे, वो चले गए।
कौन से दो सांसद चले गए?
महबूब अली कैसर है, बीना देवी है, आपके पार्टी से अलग हो गए।
क्या उनको मिल गया, टिकट मिल गया क्या कहीं से?
टिकट मिला ही है कि आपके साइड लाइन के।
ये सब देखिए, ये सब मीडिया में जो कयास जो आप लोग लगाते हैं, कोई किससे मिल लिया, अरे अभी अभी बचा हुआ है, समय बचा हुआ है, अभी देखिए कल के बाद सब क्लियर हो जाएगा, कौन कहाँ से लड़ेंगे, पूरे देश का, पूरे बिहार का, पूरे झारखंड का जितना है सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा।